आज उस खबर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी बयान देकर सवाल खड़े किए हैं। सवाल यह है कि क्या कश्मीरी पंडितों के पलायन के सच को तीन दशकों तक छिपा कर रखा गया? क्या कश्मीरी पंडितों के दर्द को राजनीतिक फायदे के लिए दबाया गया? फिल्म the Kashmir files पर प्रधानमंत्री मोदी ने बीजेपी संसदीय दल की बैठक में कहा कि ऐसी फिल्में बनती रहनी चाहिए। हमारी रिपोर्ट देखिए।
मेरा विषय है कि जो सत्य है उसको सही स्वरूप में देश के सामने लाना देश के भलाई के लिए होता है। जिनको लगता है कि ये फिल्म ठीक नहीं है, वो अपनी दूसरी फिल्म बनाए, कौन मना करता है। लेकिन उनको हैरानी हो रही है कि जिस सत्य को इतने सालों तक दबा करके रखा उसको तथ्यों के आधार पर जब बाहर लाया जा रहा है और कोई मेहनत करके ला रहा है तो उसको पूरी इकोसिस्टम लग गई है, पूरी इकोसिस्टम लग गई है।
बजट सत्र के दूसरे चरण में बीजेपी संसदीय दल की सुबह सुबह बैठक हो रही थी। चार राज्यों में बीजेपी की जीत पर बधाई का माहौल बना हुआ था और उसी बधाई के माहौल में मोदी जब बोलने के लिए खड़े हुए तो कश्मीर का जिक्र कर दिया और बैठक से बाहर भी यही बयान देश के सामने आया।
मेरा विषय है कि जो सत्य है उसको सही स्वरूप में देश के सामने लाना देश के भलाई के लिए होता है।
अगर इनको सचमुच सच चाहिए तो एक ईमानदार सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज को बिठाइए और वो आपके सामने सारे मामला जो हैं ले आएगा। हर फिल्म अपने अपने बयान करते हैं, ये नहीं ज़रूरी है कि हर फिल्म सच्ची है। इसको अगर देखना है तो इसके जांच करिए।
प्रधानमंत्री जी ने बहुत उचित शब्दों में कहा कि सत्य दिखाना और सत्य समझना हम सबका अधिकार है। तो किसी ने सत्य दिखाया, किसी को मंजूर नहीं है, वो दूसरी फिल्म निकाले, कोई प्रॉब्लम नहीं। मगर इस तरीके से फिल्मों का विरोध करना जो गलत है और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की अन्यथा जो लंबी लंबी चर्चा करते हैं, उन्होंने, मैं मानता हूं कि इस विषय पर आत्मपरीक्षण।
बीजेपी संसदीय दल की बैठक में पीएम ने फिल्म के किरदार और कहानी के बहाने विपक्ष पर हमला बोलते हुए विपक्ष के दोहरे किरदार पर सवाल उठा दिए।
जो लोग हमेशा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के झंडे लेकर के घूमते हैं, वो पूरी जमात बौखला गई है पिछले पांच छह दिन से। कोई सत्य उजागर करने का साहस करे, उसको जो सत्य लगा उसने प्रस्तुत करने की कोशिश की, लेकिन उस सत्य को न समझने की तैयारी, न स्वीकारने की तैयारी है, न ही दुनिया इसको देखे इसके लिए उनकी मंजूरी है। जिस प्रकार का षड्यंत्र पिछले पांच छह दिन से चल रहा है।
झूठ पे झूठ हो रहा है। जिस सरकार में भाजपा भागीदार थी, वो सरकार के दौरान सबसे ज्यादा कश्मीरी पंडितों का पलायन हुआ, जिसमें बीजेपी हिस्सेदार थी। और जिस तरह से सिर्फ राजनीतिक फायदे के लिए कश्मीर को बर्बाद किया, कश्मीरियों को बर्बाद किया और कश्मीरी पंडितों को सबसे ज्यादा नुकसान किया।
ऐसा नहीं है कि फिल्म पर सिर्फ सियासी पारा हाई हो। इस फिल्म को लेकर बॉलीवुड पहले से ही दो खेमे में बटा है, इसलिए कंगना रनौत ने फिल्म के बहाने एक बार फिर टुकड़े टुकड़े गैंग का जिक्र करके मामले को तूल दे दिया।
आप कायरता के पर्दे के पीछे मत छुपिए, इस सभ्यता की लड़ाई में आप हिस्सा लीजिए और ये जो टुकड़े गैंग का कैंसर है अपने आसपास जहां भी दिखता है उसको फेंक के निकालिए इस देश से। ये सभ्यता की लड़ाई हर एक भारतीय की लड़ाई है। kashmir files जरूर देखें और आइए एक नए भारत की नींव रखते हैं।
उन्नीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे को कश्मीर के पंडितों को कश्मीर छोड़ने का फरमान जारी हुआ था। एक ही दिन में साठ हजार से ज्यादा कश्मीरी पंडितों ने परिवार के साथ घाटी छोड़ी थी। उन्नीस सौ नब्बे में तकरीबन साढ़े तीन लाख कश्मीरी पंडितों ने कश्मीर घाटी छोड़ी थी। घाटी में उस वक्त कश्मीरी पंडितों की आबादी लगभग पांच लाख थी। साल उन्नीस सौ नब्बे के अंत तक पंचानवे फीसदी कश्मीरी पंडित कश्मीर छोड़ चुके थे।
ये ट्रिब्यूट है हमारे आ, उन पूर्वजों को जिन्होंने इतनी तकलीफें सही हैं, पर उस दर्द का बखान कभी किसी के सामने किया नहीं।
उस फिल्म के अंदर वहां के जो कश्मीरी मुस्लिम लड़के हैं, तो मैंने उनसे ये बोला कि जो भी तुम कश्मीर के बारे में बोलना चाहते हो मुझे लिख के भेज दो, और मैं वायदा करता हूं बिना फुल स्टॉप कॉमा चेंज के वो फिल्म का सबसे इंपॉर्टेंट सीन होगा।
पांच लाख कश्मीरी पंडित अपने घरों से निकल जाते हैं और बत्तीस साल लग जाते हैं।
Because किसी की भी पॉलिटिकल will नहीं थी, मीडिया की विल नहीं थी, ये सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल्स नहीं चाहते थे, because we were not vote bank.
A B P News आपको रखे आगे।